कर आर के चनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है आज आपके सामने एक मैं दो धाइसा के बच्चे के बूर्ड लेकर आई हूं यह देखो देखने बहुत सरल है और बनाने में भी असान है यह नीचे की और से शुरू होते हैं और उपर की तरफ चाहते हैं कि यह देखो जैसे फ्रिल बनी है यह से फ्रिल की तरह आजाएंगे जै मैंने डोई डाले बीच में चलो आपको बनाना सिखाते हैं जै मैंने 52 फंदे डाले है 50 फंदे डालके मैंने 10 लाइं सीधी सीधी चला लिए एक दो तीन चार पांच दस लाइं होगी सीधी सीधी की अब हमने जै वाली फ्रिल बनाने हैं इसके लिए हमें बाइधागा लगाएंगे पूरी स्लाइ सीधी बुनने हैं पूरी स्लाइ सीधी और एक कुल्टी डालने हैं यह देखो मैंने एक सीधी एक उल्टी स्लाइम मैंने सीधी वाइट धागे की चुड़ा देखो एक सीधी एक उल्टी अब हमने क्या करना है एक फंदा उतारा धागा आगे जालियां बनाने हमने दो का एक धागा आगे दो का एक धागा आगे फिर दो का एक धागा आगे दो का एक धागा आगे दो का एक ऐसे आपने पूरी रो खत्म कर लेनी उल्टी स्लाइम पूरी उल्टी आएगी घागा आगे करके दो का एक करके पूरी रो खत्म कर लो कुल टीस लाइ कुल टीस लाइ कि अब सीधी स्लाई है कि पूरी सीधी स्लाई हम कुरी सीधी स्लाई ऐसे डाल यह देखो पिले हमने सीधी उल्टी डाल दी फिर हमने जाली डाल दी फिर उल्टी डाल दी फिर एक सीधी डाल दी अब क्या करना अब सारे फंदे हम कि इस स्लाई में डाल लेंगे कि हमने न इस तरह आना इस तरह हमाई डंडी आ रही है इसलिए कोई भी स्लाई लेके आपको सारे फंदे बापस स्लाई में चेंज कर लो पूरे आसे चेंज कर लो कर लो झाल झाल अब हमने जहां से फंदे उठाने हैं जहां से देखो जितने रेड रेड नजर आ रहा है न ये वाले कितने हमारे फिप्टी टूफंदे ये अर फिप्टी टूफंदे हमने जहां से उठाने हैं तो तो चाप पांच शी सा और यह अपने पूरे उठाने जोर लालना नजर आरेना स्टिच अमरा यह वाला यह से अमने पूरे थे पूरे 52 पंदे ठालेंगे क्योंकि इधर हमारा लाल धागा नहीं है इसले स्लाइब फंदे डाले इधर आमारा लाल धागा है इससे आमने फिर बुणना आसे आप पूरे फालो जिरेको क्योंकि जो पूरे इससे आमारा लालो क्योंकि प्राउडागा वालो जिरेको प्राइब लालो जिरेको आसे आमारा लालो आसे दुराई डरे तレटाth अपर्या गलामारा कर से ला पूरे जितने हमारे फंदे वो है इतने ही हमने जे करने कि ऐसे पूरे कर लो कि देखको मैंने 52 फंदे उठा लिए अब हमने इन दोनों फंदों को ऐसे बंद कर देंगे एक फंदाई दर से दोनों तरब से एक एक फंदाई हमने लेना दोनों तरब से एक एक फंदाई लेकर कर दोनों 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 कर दो दोनों तरफ से हमने जे वाइड़ा का साथ साथ इसली ले जा रहे है क्योंकि इसको हमने काट लेना दोनों तरफ से किक फंदा उठाएंगे और बंद करते जाएंगे ढहे हैं? ह५ो हम था रहे है। झाल झाल आसे आप पूरे इसे हमारा डिजाइन बनिया है आसे पूरी से लए आपका तम कर लो दोनों तरफ से झाल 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 पूरा बन के अब हमने जे रेड वालियां जैसे वाने एक दो तीन चार पांच ये किया थे पांच ये आगे उपर हमने करने हैं सीदी सीदी स्लाइयों सीदी स्लाइय हमने पांच ये करने हैं दस स्लाइय हमारे पड़ेंगी इक प्रत न हो गई दूसरी और हमने चार हो औट चार एक एक ते ये होगी ना हमारी ये एश्याhst प्रचार करने है आठ स्लाइं और डालने इतना आप कर लो फिरा के आपको बताती हूं क्या करना यह पांच आपने उपपर कर लो और पांच जी नीचे की थी पांच यह उपर ऐसे बना लो फिर आगे आपको बताती है देखो यह बन गया अवह हमने क्या करना आदे आदे फंदे करके बीच हमने आठ फंदे रखने यह मैंने बाई फंदे ऐसे बूल लिए और बाई सिदर आठ भीच बाले फंदे हमने बूल ने यह यह बहुत पॉर्शन बूला अना नहां यह वह यह वर ला यह से फंदे हमने दोनव तरफ से कट्रफ पांदा बांद करते जाना अ एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा तेरा जोरा पंद्रा सोरा सारा ठारा उन्नीस बिस इत्किस पाई ट्वंटीटू फंदीद राखके एक दो तीन चार पांच छे और साथ एक दो तीन चार पांच पांच छे साथ आठ नो दस गयारा बारा तेरा जोरा पंद्रा सोलता है एक फंद्र हमने साथ बंदे पुनके आठ में फंदे के साथ हमने इदो का एक कर देना बापस दोनों तरफ से हमने फंदे अब कटा नहीं तीन, चार, पांट, छे, साथ और आठ में फंदे में हमने इसको दो का एक कर देना इसी तरह हमने फंदे कटाने दोनों तरफ से फिर दो का एक फिर दो का एक इस तरह आप कर लो फिर आगे आपको दिखाती हूं क्या करने हमारे बाई फंदे थे ना बाईों में दस फंदे हमने बंद कर दिये और बारा बारा फंदे हमारे दोनों तरफ बच गए अब क्या करना अब फंदे निकटाने अब हम सारे फंदे एक साथ ही बुल लेंगे दास्तास फंदे दोनों तरफ दे कटा के बारा बारा फंदे हमारे बच गए अब कटाने नहीं अब हमने क्या करना एक सीधा और एक उल्टा एक सीधा धागा आगे करके उल्टा धागा पीछे सीधा धागा आगे उल्टा धागा पीछे सीधा एक सीधा और एक उल्टा फंदा जैंbit इसका बार बना अना है 10 सीधा एक उल्टा एक सीधा एक उल्टा जे फंदे भी साथ ही ले लेने दोनों तरफ से सीधा उल्टे का बॉर्डर बनाना सीधी सुलाई सीधी सुलाई में मैं आपने सीधा उल्टा ही बुनना जो जो फंदा नदर आ रहा है वैसे ही बुनना सीधे की उपर सीधा उल्टे की उपर उल्टा ऐसा आप पुरा बार्डर बना लो फिर आपको पुरा बार्डर बनाके आपको दिखाती हूं क्या करना आगे चोदा सलेंगा डाल ली सीधी उल्टी की एक बॉर्डर की तरह यह बन गया अब हमने उल्टी तरफ से यह सीधा तरफ हमारी यह उल्टी तरफ उल्टी तरफ से हमने क्या करना देखो पहले सीधा फंदा हमने बुन लिया फिर धागा ऐसे गुमाया जाली बना ली फिर उसी में फिर वापस पहले सीधा बुन लिया फिर धागा कुमाया फिर उसी में एक फंदे के तीन फंदे हमने करने है फिर सीधा बुन लेना उतारना नहीं ऐसे धागा गुमाकर जाली बन आ दिया कि पेले सीधा बुन लिया फ्रीर भागा अासे गुमाय चले फ्रीन फ्रें फ्रील भागा ये घुमाय गुभ एक फंदे के तीन फंदे बन जते हैं एक फंदे के तीन फंदे बन जाते हैं यह उपड़ वाली हमने फ्रिल बनाने यह वाली सिंपल विद्धागा गुमाया उसी में निकालना बुर्ण के उसको छोड़ना नहीं पहले बापस ऐसे गुमाकर आप सारी सलाही उल्टी जाएगे पुरी सलाही उल्टी एक सीधी उल्टी आप और डालने एक सीधी उल्टी और डालके फिर आपको आप उसको बंद कर देना पुरा बन के त्यार हो गया एक सीधी उल्टी डालके अब हमने ये वाइट वाला हिस्सा बनाना ये वाला ये वाला ये यहां से यह देखो यहां से जब पीछे वाली चेन हैना इसके निकार के दोनों में कठे निकाल देना सिंपल क्रोश्या है इसमें निकार के बास सिंपल वाइट वाले में बीच में ही निकाले मैं ऐसे वाइट वाले में वी यह पूरी चेनी लियानी आगे वाला हिस्सा लिया ना यह वाला यह पूरा यह देख पूरा हो गया है अब हम जहां से पूरी स्लाई आज से करेंगे आप इस पूरी इदर से भी और इदर से भी पूरी स्लाई करके बीच में आज से डोडी बनाकर यां डोई डाल जाएगी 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 जाप पूरी आप स्लाई कर लो जाएगी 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 जाए ऐसे पुरिश लाइक करके फिलको ऐसे आप जहां हम डूई डाल देंगे थांक यू लाइक शेर सब्सक्राइब करना मत भूरना झाल देंगे लाइक करना देंगे झाल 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 झाल